हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Critical Study में। आज हम इस वीडियो में इतिहास में मुगल वंश से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनेंगे वो उनसे realated फैक्ट के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हमने टॉप 50 क्वेश्चन लिए हैं जो आ, सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, बाबर जो है किस वंश का संस्थापक था? तो बाबर जो है मुगल वंश का, खिलजी गजनवी वंश का, राजा वंश का, या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बाबर जो था मुगल वंश का संस्थापक था, यानी ई ऑप्शन राइट होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन है, और हाँ, अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया है, और आप टेलीग्राम ग्रुप, हमारे टेलीग्राम ग्रुप Critical Study से भी इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। आप टेलीग्राम पर सर्च करेंगे C R I T I C A L S T U D Y critical study, तो उसमें आपके सभी इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिल जाएंगी, ठीक है ना, फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है ना। तो सेकंड क्वेश्चन क्या है, 1526 में बाबर ने लोदी वंश के शासक को परास्त कर किस राज्य की नींव डाली थी? तो बाबर साम्राज्य की, लोदी साम्राज्य की, मुगल साम्राज्य की, या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, मुगल साम्राज्य, यानी सी ऑप्शन राइट होगा, ठीक है ना। 1526 में बाबर, ठीक है ना, 1526 में बाबर ने लोदी वंश के, ठीक है ना, लोदी वंश के शासकों को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तीसरा क्वेश्चन है, 1526 में पानीपत का कौन सा युद्ध हुआ था? द्वितीय युद्ध, प्रथम युद्ध, तृतीय युद्ध। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 1526 में, 1526 में प्रथम युद्ध हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, चौथा क्वेश्चन है, बुलंद दरवाजा का निर्माण अकबर ने कब कराया था? बिहार विजय की यादगार में, राजस्थान विजय की यादगार में, गुजरात विजय की यादगार में, या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा गुजरात विजय की यादगार में, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। बुलंद दरवाजा का निर्माण अकबर ने कब कराया था? तो कब कराया था? गुजरात विजय की यादगार में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पांचवा क्वेश्चन है, मनसबदारी प्रणाली मुगल प्रशासक के किसने प्रारंभ किया था? अकबर ने, बाबर ने, बहादुर शाह ने, या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अकबर ने। मनसबदारी प्रणाली मुगल प्रशासन प्रारंभ किया था अकबर ने, ठीक है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? छठवां क्वेश्चन है, तानसेन किसके दरबार में थे? तो तानसेन किसके दरबार में, इस क्वेश्चन का राइट आंसर सभी को पता होगा कि अकबर के दरबार में कौन थे? तानसेन थे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आइन ए अकबर, ए, अकबरी किसके द्वारा लिखी गई है? अबुल फजल, बाबर, फाहियान या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आइन ए अकबरी जो है, आइन ए अकबरी है अबुल फजल के द्वारा लिखी गई है, यानी ए ऑप्शन राइट होगा, अबुल फजल के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पानीपत की दूसरी लड़ाई कब किसके बीच हुई थी? तो पानीपत की दूसरी लड़ाई जो है, ठीक है ना, किसके बाद हुई थी? अकबर और हेमू के बीच 1556 में हुई थी दूसरी लड़ाई। पानीपत की दूसरी लड़ाई कब हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी याद रखना। पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई, किसके किसके बीच हुई, दूसरी लड़ाई कब हुई, किसके किसके बीच हुई, और तीसरी लड़ाई कब हुई और किसके किसके बीच हुई। ये तीनों क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट हैं। तो पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच हुई? अकबर और हेमू के बीच 1556 में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नौवां क्वेश्चन है, गुलबदन बेगम द्वारा किसके द्वारा लिखी गई है? अकबरनामा, हुमायूं नामा, जफरनामा या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हुमायूं नामा द्वारा लिखी गई है गुलबदन बेगम, यानी C option A B option right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दसवां क्वेश्चन है, रज़मनामा किसका फारसी में अनुवाद था? तो किसका फारसी में अनुवाद था? हुमायूं नामा में का फारसी में, बाबरनामा का, महाभारत का, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? महाभारत का फारसी में अनुवाद था रज़मनामा, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अकबर द्वारा नया धर्म शुरू किया था। तो कौन सा धर्म शुरू किया था? अकबर ए इलाही, सोने इलाही, दीन ए इलाही या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा दीन ए इलाही नामक अकबर द्वारा नया धर्म शुरू किया गया था, यानी सी ऑप्शन राइट होगा इस क्वेश्चन का, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बारहवां क्वेश्चन है, मुगल काल की राजभाषा कौन थी? तो मुगल काल की राजभाषा कौन थी? फारसी थे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर सभी को पता था कि मुगल काल की राजभाषा क्या थी? फारसी है, और ये बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तेरहवां क्वेश्चन है, टोडरमल भू राजस्व सुधारों के लिए उत्तरदायी किसके शासनकाल में था? बहादुर शाह द्वितीय, अकबर या बाबर या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? अकबर, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। टोडरमल जो भू राजस्व सुधारों के लिए उत्तरदायी किसके शासनकाल में था? तो अकबर, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इबादत खाना किसके द्वारा बनवाया गया था? तो इबादत खाना किसके द्वारा बनवाया गया था? तो इबादत खाना अकबर के द्वारा बनवाया गया था, यानी ए ऑप्शन राइट होगा।
और अभी अभी मैंने बताया कि इस वीडियो की पीडीएफ जो है हमारे Telegram group critical study, critical study C R I T I C A L और study S T U D Y, Telegram में आप ये पेज सर्च करेंगे तो इसमें आपको सभी पीडीएफ जो एग्ज़ाम से इम्पोर्टेंट है फ्री मिलेंगी आपको, वहाँ से आप इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पांचवा है, पंद्रहवा क्वेश्चन है, रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किसके शासन काल से संबंधित है? वेरी important question है जो एग्जाम में आ चुका है बहुत बार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? अकबर, ठीक है ना। रामचरित जो मानस के लेखक है तुलसीदास जी हैं, वे अकबर के, ठीक है ना, अकबर के शासन काल के संबंधित है, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सोलहवां क्वेश्चन है, अबुल फजल ने, अबुल फजल की खालिस्तान जीवन कथा लिखी थी, तो किसने? बहादुर शाह ने, बाबर ने, अकबर ने, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बहादुर शाह, ठीक, नहीं सॉरी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा मोहम्मद शाह, ठीक है ना, मोहम्मद शाह। गलत क्वेश्चन है, देख लेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैयद भाइयों को किसने हराया था? ठीक है ना, तो सैयद भाइयों को किसने हराया था? तो मोहम्मद शाह, इसका आंसर है मोहम्मद शाह, ठीक है ना, बी ऑप्शन राइट होगा, सैयद भाइयों को मोहम्मद शाह ने हराया था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको देना है कि अबुल फजल की जीवन गाथा क्या थी, ठीक है ना। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ठीक है ना। इसका तो आप अभी जान लिया सैयद भाइयों को किसने हराया था, तो मोहम्मद शाह ने हराया था सैयद भाइयों को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अठारहवां क्वेश्चन है, कौन अंतिम मुगल सम्राट थे? तो बहादुर शाह द्वितीय जो थे अंतिम मुगल सम्राट थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ चुका है कि अंतिम मुगल सम्राट कौन थे, तो बहादुर शाह द्वितीय थे जो अंतिम मुगल सम्राट थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, उन्नीसवां क्वेश्चन है, महेश दास किसकी उपाधि दी गई है? तानसेन की, राजा बीरबल की, दर्शन की, या इनमें से कोई नहीं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर राजा बीरबल की उपाधि दी गई है महेश दास को, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बीसवां क्वेश्चन है, किस मुगल शासक को दो बार राज्य अभिषेक किया गया है? बाबर का, अकबर का, औरंगजेब का, या इनमें से कोई नहीं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा औरंगजेब को, मुगल शासक है जो दो बार अभिषेक राज्य अभिषेक किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको याद रखना है। वैसे मैंने 25 क्वेश्चन लिए हैं, 26-27 क्वेश्चन लिए, वो सभी इंपॉर्टेंट है, आपको सभी को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इक्कीसवां क्वेश्चन है, फरगना का शासक कौन था? गजनबी, बाबर, सिकंदर या इनमें से कोई नहीं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बाबर जो था फरगाना का शासक था, यानी बी ऑप्शन राइट होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बाईसवां क्वेश्चन है, अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? ये भी important question है, सभी important question है, सत्ताईस के सत्ताईस important question है। इस इस वीडियो में ये वीडियो आप देख लेंगे तो मुगल वंश से एक भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में नहीं छूटेगा, ठीक है ना। तो अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो कालानौर में हुआ था अकबर का राज्याभिषेक, यानी ए ऑप्शन राइट होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तेईसवां क्वेश्चन है, गुरु अर्जुन देव समकालीन थे, तो किसके समकालीन थे? बहादुर शाह द्वितीय, जहांगीर, अकबर या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? जहांगीर के थे राजा, सॉरी गुरु अर्जुन देव जो थे जहांगीर के समकालीन थे, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चौबीसवां क्वेश्चन है, शाहजहां ने मुगल साम्राज्य की राजधानी आगरा को कहाँ स्थानांतरित की थी? ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है कि शाहजहां ने मुगल सम्राट की राजधानी आगरा से कहाँ स्थानांतरित की थी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आगरा से दिल्ली, यानी बी ऑप्शन राइट होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पच्चीसवां क्वेश्चन है, बैरम खां किसका युवावस्था में संरक्षक था? बहादुर शाह द्वितीय, बाबर, अकबर या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अकबर का। अकबर का, यानी बैरम खां किसका युवावस्था में संरक्षक था? तो अकबर का, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? छब्बीसवां क्वेश्चन है, इब्राहिम लोदी को किसने हराया था पानीपत की पहली लड़ाई में? ये देखो आ गया, पानीपत की पहली लड़ाई ने किसके किसके बीच हुआ, ये क्वेश्चन आ सकता है। तो किसके किसके बीच हुआ था? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच हुआ था। तो इब्राहिम लोदी को किसने हराया था पानीपत की पहली लड़ाई में? बाबर ने, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। ये पानीपत वाले जितने क्वेश्चन है, पहली, दूसरी लड़ाई, तीसरी लड़ाई कब हुई, किनके बीच हुई, ये सब आपको याद रखना है, इन्हीं से क्वेश्चन बहुत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सत्ताईसवां क्वेश्चन है, सासाराम किसका मकबरा है? अकबर का, बहादुर शाह द्वितीय का, शेर शाह सूरी का या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? शेर शाह सूरी का जो है सारा शाह मकबरा है, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। आज के क्वेश्चन यहीं समाप्त करते हैं। जो और अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ चाहते हैं, पीडीएफ, तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से इस पीडीएफ को डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इसी में से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है ना। और अगर आप इस पीडीएफ की चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से भी और भी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम से realated है। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को Subscribe कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ऐसे ही वीडियो के लिए, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आए और आप सबसे पहले उस वीडियो को पढ़ सकें। और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें वह हमारे इस वीडियो को शेयर करें जो तो बाकी छात्रों को मिल सके जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, वो भी इस वीडियो को देखकर देख सकें। धन्यवाद।